हेलो दोस्तों, स्वागत है आपकी YouTube channel world of investment trade में। आज हम बात करेंगे टाटा मोटर शेयर के बारे में। ये शेयर आज करीब 10% भागा ये, और ये 10% क्यों भागा उसके पीछे का न्यूज़ देखेंगे और साथ-साथ देखेंगे कि इसका टारगेट प्राइस क्या कितना होना चाहिए, हमें लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, फाइनेंशियल फंडामेंटल, और एंड में देखेंगे हमें खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए, सब डिटेल देखेंगे। सबसे पहले प्राइस की बात करते हैं। देखिए आज जो ओपन हुआ, ये करीब ओपन हुआ आज देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है 339 पे ओपन हुआ, ठीक है, ये वाले रेंज में 339 में ओपन हुआ और इसने एक हाई बनाया करीब 383 का एक हाई बनाया और जब ये क्लोज हुआ तो ये क्लोज हुआ करीब 376 में। तो काफ़ी अच्छा तेज़ी से भागा ये शेयर। और याद रखिए फ्यूचर एंड ऑप्शन वाला शेयर है और Tata MOTORS आप सभी को पता ही है। और अभी हो क्या रहा है कि अभी फेस्टिवल सीजन आ रहा है और कोरोना के केसेस कम हो रहे हैं, तो इनके जो बिक्री है, जो ऑटो सेक्टर है उसकी बिक्री ज़्यादा होती है इस समय, काफ़ी सेल्स होता है, तो वो भी एक रीज़न है कि इसके बढ़ने के। तो ऑटोमोबाइल सेक्टर अभी बढ़ने के चांसेस हैं क्योंकि दिवाली सीज़न में काफ़ी सेल होते हैं और टाटा का जो है एक ब्रांड है और वो अच्छे सेल करता ही है। तो ये अपने आज तक का हाईएस्ट जो है उसको क्रॉस कर दिया इसने, 360 एक आज तक का था हाईएस्ट, अभी उसको उसने क्रॉस कर दिया है। तो काफ़ी तेज़ी से भाग रहा है। तो आइए इसके पीछे का न्यूज़ जानते हैं। तो न्यूज़ देखिए, Tata Motors up 10% at 3 year high on strong biz outlook brokerage upgrade. ठीक है, तो क्या है कि ये अपने 3 साल के हाई पे अभी चल रहा है और जो ब्रोकरेज फर्म है उसने इसका जो है आ, आ, जो इसका टारगेट प्राइस है उसको बढ़ा दिया है। तो टारगेट प्राइस हम लोग लास्ट में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसके न्यूज़ क्या है। तो देखिए, Tata motor is seen as Jaguar Land Rover global luxury play, but we believe the incremental upside surprise will come from its Indian business. तो इसका मतलब क्या है, जो TATA MOTORS खुद जो देखता है वो जैगुआर लैंड रोवर और कुछ ग्लोबल उसके लग्जरी कार्स हैं, उसको उस वो सोचता है कि उसके ऊपर उसको काफ़ी बेनिफिट या वो। तो इसके जो अदर सेगमेंट्स हैं जो इंडियन कस्टमर्स के लिए जो बनाते हैं कारें, वो सबसे ज़्यादा बिकने के चांसेस हैं, ये ऐसा मानते हैं जो रिसर्च एनालिस्ट हैं। तो we expect 2022-23 to be strong for Indian autos and Tata Indian business. तो टाटा के लिए और ऑटोमोबाइल दोनों के लिए ही अच्छा होने वाला है 2022-2023।
और सबसे मेन जो रीज़न है टाटा क्यों बढ़ने वाला है, उसका रीज़न है कॉस्ट का जो इन्होंने स्ट्रक्चर बनाया है, काफ़ी कम रेट में अच्छे मॉडल्स दे रहे हैं। उनके जो पोर्टफोलियो है मॉडल्स अलग अलग जो कार निकाल रहे हैं अलग अलग सेगमेंट के लिए, तो काफ़ी सारे सेगमेंट ये कवर कर रहे हैं। और इनका high leverage and foreign high leverage जो है इसके कारण से ये फॉरेन ब्रोकरेज ऐसा बोल रहे हैं। ठीक है, अभी क्या है, आ, जो ऑटो साइकिल है, India's auto cycle emerges from multi year low, we believe Tata Motors will be the highest operating and financial leverage gains. देखिए एक साइकिल होता है ऑटो साइकिल का, जो अभी अभी नीचे था, काफी नीचे गया था अभी पेंडेमिक के टाइम में, वहाँ से ही ऊपर उठना चालू हुआ है, तो काफी अच्छा अभी ऊपर जा रहा है। तो जो इंडिया का जो पैसेंजर व्हीकल और कमर्शियल व्हीकल दोनों का री रेटिंग हुआ है, अ, Tata MOTORS का, और ये 2024 तक न, जो टोटल उधारी है या नेट जो जीरो डेप्ट की ओर चला जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और जो पैसेंजर व्हीकल और कमर्शियल व्हीकल में 84% अपसाइड है अभी चांसेस हैं, तो काफ़ी ऊपर का इन्होंने दिया हुआ है, ऊपर जाने का चांसेस है। देखिए अलग-अलग फर्म ने इसका अलग-अलग जो है टारगेट प्राइस दिया हुआ है। टारगेट प्राइस आप देख सकते हैं, मोतीलाल ओसवाल ने 400 का टारगेट प्राइस दिया है, और जो मॉर्गन स्टैनली है, मॉर्गन स्टैनली काफ़ी बड़ा investment फर्म है, उन्होंने दिया हुआ है टारगेट प्राइस ऑफ 448। ठीक है, ये मॉर्गन स्टैनली ने रेटिंग दिया हुआ है, मतलब ये टारगेट प्राइस दिया, तो 448 दिया है, तो मतलब 400 से ऊपर तो जाएगा ही जाएगा। तो आप देख सकते हैं अभी जो है ये ट्रेड कर रहा है 376 में, 400, 440, 450 के आसपास ये रेंज में जाएगा, तो काफ़ी अच्छा मूव हो सकता है। और ये काफ़ी बड़ा जो है अपना रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक किया है। तो लास्ट में देखेंगे हमें कैसे क्या बाई करना चाहिए। उससे पहले थोड़ा फाइनेंशियल और इसके फंडामेंटल देखते हैं। फाइनेंशियल देखते हैं, रेवेन्यू के टर्म्स में 2021 में twenty four, two lakhs forty nine thousand seven ninety four crore का था, उससे पहले two lakh sixty one thousand sixty seven crore का था रेवेन्यू। नेट प्रॉफिट का देखेंगे 2021 में माइनस थर्टीन हंड्रेड सिक्सटीन करोड़ का, उससे पहले जो है minus ten thousand nine seventy five crore का था। अभी अर्निंग पर शेयर देखेंगे 2021 में माइनस थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन nine, उससे पहले जो minus thirty four point eight eight था। अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं, प्रमोटर के पास जो है करीब 46% है, इनके शेयर, इनके थोड़े से शेयर प्लेज हैं 1.82, बहुत ही कम है और धीरे धीरे करके इन्होंने रिड्यूस किया है, तो बहुत ही कम है और चलेगा उतना। F five nine F I का देखेंगे, एफ आई के पास करीब 14% है, उससे पहले भी अप्रॉक्सीमेटली 14 था। डी आई का देखेंगे, डी आई का जो है ग्यारह, साढ़े ग्यारह परसेंट है, उससे पहले बारह परसेंट, तो हल्का सा रिड्यूस किया। पब्लिक के पास देखते हैं, पब्लिक के पास 27.69, उससे पहले जो है 27.75।
तो पब्लिक के पास भी ऑलमोस्ट उतना ही है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा है इसका। अभी इसका जो हमें क्या करना चाहिए, देखिए ये लॉन्ग टर्म के लिए शॉर्ट टर्म दोनों के लिए ही अच्छा शेयर है और इसने एक रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है थ्री इयर्स का, तो इसके चांसेस हैं अभी बहुत ज़्यादा ऊपर जाने के। तो अभी काफ़ी चांसेस ऊपर जाने का, तो आप प्रॉफिट ले सकते हैं। लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों के लिए रख सकते हैं। जो लोग लॉन्ग टर्म वाले हैं वो यहाँ पर एक्यूमुलेट कर सकते हैं और इसको एक लंबे टारगेट के लिए, लंबे अवधि के लिए रखें, क्योंकि टाटा मोटर जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी आ रहा है और ऑलरेडी है, आप सभी को पता ही होगा, नेक्सॉन और कुछ कुछ जो मॉडल्स है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल कर रहे हैं। तो Tata Motors सबसे पहले कर रहा है दूसरे के कंपेयर में, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं Tata Motors लॉन्ग टर्म में भी अच्छा देगा। जो लोग लॉन्ग टर्म रख सकते हैं वो लोग लॉन्ग टर्म रख के इसे छोड़ दें, अच्छा ठीक ठाक पैसा लगा सकते हैं। जो लोग शॉर्ट टर्म लगाना चाहते हैं वो एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, 330 के आसपास एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ये एक रेंज है, आप ये रेंज के आसपास स्टॉप लॉस लगा करके इसे खरीद सकते हैं और फिर 400 या 450 के आसपास रेंज में आएगा तो आप वहां पर सेल कर सकते हैं। तो ये दो, दो तरीके हैं, आप दो तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। आपको जैसा लगे आप कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट, शॉर्ट टर्म के लिए भी लॉन्ग टर्म के लिए। लेकिन ये मेरी एनालिसिस थी, मेरी थिंकिंग थी, मेरी सुझाव थी। आप खुद का एनालिसिस करें, खुद का रिसर्च करें, उसके बाद ही पैसा लगाएं, किसी के बोलने पे ना लगाएं, क्योंकि प्रॉफिट लॉस आप ही को होना है। तो आप ये वीडियो को लाइक कर सकते हैं, डिसलाइक कर सकते हैं, और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा एक Telegram Channel है जहाँ पर मैं Free के intraday future option swing trading call देता हूँ, बिल्कुल Free है, आप चाहे तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक मैं अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस तरीके से यदि आप Tata Motors share में आप अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये शेयर आपके लिए प्रॉफिटेबल रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।